Hello friends and very warm welcome to Chiki's Biology another video. In this video today we will discuss about overview of organism. आज हम लोग अपने इस टॉपिक के बारे में बात करेंगे और आप लोग मेरे साथ में इस video में स्टार्टिंग से लेके एंड तक कनेक्ट जरूर रहें। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। फ्रेंड्स, ये जो हमारा टॉपिक है ये बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एंट्रेंस एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से हाईली इंपॉर्टेंट है, हाईली क्रूशियल है और ये हमारा एक माइक्रोबायोलॉजी का टॉपिक है। तो फ्रेंड्स, इसमें हम लोग जो हैं ऑर्गेनिज्म के बारे में बात करेंगे और फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोगों को यहाँ पे ये जानना ज़रूरी हो जाता है कि व्हाट इज़ ऑर्गेनिज्म। सो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं जो ऑर्गेनिज्म है, organism are living thing, specially specially one one that is so small that you can only see it with a special instrument, जिसको हम लोग बोलते हैं अ माइक्रोस्कोपी या अ माइक्रोस्कोप। तो फ्रेंड्स, ये आप लोगों को यहाँ पे पता चल गया। अब जो यहाँ पे हमारा जो ये ऑर्गेनिज्म होता है ये टू टाइप का होता है। एक सेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, दूसरा होता है एसेलुलर ऑर्गेनिज्म। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग यहाँ पे बात करेंगे सेलुलर ऑर्गेनिज्म के बारे में। तो सेलुलर जो ऑर्गेनिज्म है हमारा, इसमें हमारे टू टाइप के ऑर्गेनिज्म हैं। एक प्रोकैरियोट, आप लोगों ने इसके बारे में पढ़ा भी होगा, और दूसरा होता है हमारा यूकैरियोट। तो जो प्रोकैरियोट है, प्रोकैरियोट का जो एग्जाम्पल है वो है मोनेरा किंगडम। मोनेरा किंगडम क्या होता है इसके बारे में आप लोग पढ़ सकते हैं। जो मोनेरा किंगडम है वो एक तरह का, उसमें क्या है, उसका जो फीचर है वो ये है, उसके साथ में जो एक इम्पोर्टेंट यहाँ पे पॉइंट जुड़ा हुआ है वो है विदाउट न्यूक्लियस। मीन्स कि मोनेरा किंगडम में वो ऑर्गेनिज्म आते हैं जिनके पास में न्यूक्लियस नहीं होता, जिनके पास में केंद्रक नहीं होता उनकी स्ट्रक्चर में, तो वो विदाउट न्यूक्लियस होते हैं। और यहाँ पे न्यूक्लियस की जगह पे एक स्ट्रक्चर होती है जिसको हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियोइड, ये यहाँ पे प्रेजेंट होता है। और मोनेरा किंगडम जो है वो प्रोकैरियोट का एक एग्जाम्पल है, इसमें आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। और यहाँ पे न्यूक्लियोइड प्रेजेंट होता है और स्टेरोल जो है वो यहाँ पे एब्सेंट होता है एक्सेप्ट माइकोप्लाज्मा। और यहाँ से एक क्वेश्चन जो है बना था, आप लोगों को ये पता होना चाहिए। बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एंट्रेंस एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बनता है हर बार, इस पॉइंट को बिल्कुल भी हल्के में नहीं लेना है। उसके बाद जो डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है सर्कुलर फॉर्म में विदाउट हिस्टोन वो यहाँ पे प्रेजेंट होता है, हिस्टोन प्रोटीन यहाँ पे एब्सेंट होता है। तो आप लोगों को ये भी यहाँ पे जानना है और इन पॉइंट्स को आप लोगों को अपनी नोटबुक में कहीं पे नोट करना है, क्योंकि ये पॉइंट्स जो हैं इंपॉर्टेंट है, क्रूशियल हैं और यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। और ये जो मैंने यहाँ पे नोट्स बनाया है जिससे मैं आप लोगों को यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, ये नोट्स जो है मैंने बुक से बनाया है, स्टैंडर्ड बुक से बनाया है। तो पॉइंट्स को यहाँ पे मैंने मेंशन किया है एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। उसके बाद जो है नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें प्रोकैरियोट की, तो प्रोकैरियोट के ये यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जिनको आप लोगों को हमेशा अपने माइंड में रिमेंबर रखना है। आप लोग किसी भी कॉम्पिटिटिव एंट्रेंस एग्जाम में जाएं तो जो प्रोकैरियोट है ये इसके तीन यहाँ पे एग्जाम्पल हैं, एक है माइकोप्लाज्मा, एक है you bacteria और तीसरा है आर्की बैक्टीरिया। तो माइकोप्लाज्मा जो है यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। माइकोप्लाज्मा जो है ये इसके पास नो सेल वॉल, इसके पास कोई सेल वॉल नहीं होता और ये सबसे स्मॉलेस्ट सेल होती है प्रोकैरियोट की अगर हम लोग बात बात करें। और ये सेल्फ रिप्रोड्यूसिंग कैपेबिलिटी ये रखता है और ये ये ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होता है। तो ये माइकोप्लाज्मा के यहाँ पे कुछ स्पेशल फीचर्स हैं। उसके बाद you bacteria, you bacteria के बारे में बात करें तो इसके पास में सिर्फ एक सिंगल आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम होता है और ये इसका एक इम्पोर्टेंट यहाँ पे फीचर है या एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद सेल वॉल जो होती है उसमें पेप्टिडोग्लाइकन होता है और पेप्टिडोग्लाइकन के साथ में म्यूरामिक एसिड होता है। स्पेलिंग पर ध्यान देना है, म्यूरामिक एसिड। उसके बाद एन फॉर एन फॉर्मिल मेथ्योनिन जो है ये कंटेन करता है, आप लोगों को ये भी ध्यान रखना है, यहाँ से क्वेश्चन बना है। उसके बाद फोटोसिंथेसिस इन सम केसेस, और कुछ केसेस में जो है you bacteria photosynthesis भी करता है, तो आप लोगों को यहाँ पे पता होना चाहिए। फोटोसिंथेसिस जो है वो प्लांट्स में होती है क्लोरोफिल के प्रेजेंस की वजह से, बट you bacteria जो है वो एक ऐसा बैक्टीरिया है कुछ केसेस में ये भी फोटोसिंथेसिस करता है, सभी में नहीं, कुछ केसेस में। उसके बाद आर्की बैक्टीरिया के बारे में बात करें तो आर्की बैक्टीरिया में जो है मेथेनोजेनेसिस प्रोसेस होता है, ये क्वेश्चन पूछा गया है, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो है मल्टीपल आरएनए पॉलीमरेज जो है आर्की बैक्टीरिया के पास होते हैं और अनऑक्सीजनिक फोटोसिंथेसिस जो है इन सम केसेस इसमें होती है आर्की बैक्टीरिया में, अनऑक्सीजनिक फोटोसिंथेसिस। ये पॉइंट कई बार पूछा जा चुका है बहुत सारे कॉम्पिटेटिव एंट्रेंस एग्जाम्स में, एमएससी एंट्रेंस एग्जाम्स में, csir net life sciences exam में, dbt jrf exam में, icmr jrf exam में, इस तरह के एग्जाम्स में पूछा गया है। या जहाँ पे माइक्रोबायोलॉजी सब्जेक्ट जिन एग्जाम्स के सिलेबस में है वहाँ पे यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं। उसके बाद जो है methionine is is initiator of translation. Translation जो होता है, प्रोटीन सिंथेसिस जो होती है उसमें जो सबसे पहला अमाइनो एसिड है वो मेथ्योनिन है, जो एक इनिशिएटर की तरह काम करता है।
in the case of archaebacteria. तो ये आप लोगों को यहाँ पे ध्यान में रखना है। उसके बाद यूकैरियोट की हम लोग बात करें, सेलुलर में हमने प्रोकैरियोट की बात की और प्रोकैरियोट में जो माइकोप्लाज्मा है, यूबैक्टीरिया, आर्की बैक्टीरिया है, इनके बारे में बात की और इनके साथ में जो इंपॉर्टेंट और क्रूशियल पॉइंट्स जुड़े हुए हैं उसके बारे में हमने बात कर ली है। अब हम लोग जो है यू यूकैरियोट के बारे में बात करेंगे। आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है, आप लोगों को इस क्लासिफिकेशन को जो है यहाँ पे समझना है जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। तो यूकैरियोट जो है इसमें क्या होता है, ये विद न्यूक्लियस होता है। जो प्रोकैरियोट है वो विदाउट न्यूक्लियस होता है। तो जो यूकैरियोट है वो विद न्यूक्लियस होता है। स्टेरोल जो है प्लाज्मा मेम्ब्रेन में यहाँ पे प्रेजेंट है, जबकि प्रोकैरियोट में एब्सेंट होता है। तो आप लोगों को ये ध्यान रखना है। उसके बाद जो यूकैरियोट है इसमें double standard DNA linear form में प्रेजेंट होता है विद हिस्टोन प्रोटीन, और हिस्टोन प्रोटीन के ऊपर ही जो है जो डबल स्टैंडर्ड डीएनए है वो वहाँ पे कॉइल्ड रहता है, और हिस्टोन जो प्रोटीन है इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। और डीएनए के ऊपर जो चार्ज होता है वो नेगेटिव चार्ज होता है, इसीलिए जो है जो पॉजिटिव चार्ज हिस्टोन प्रोटीन है वो वहाँ पे नेगेटिव चार्ज डीएनए के साथ में बाइंड होती है। यहाँ पे इंटरेक्शन होता है पॉजिटिव नेगेटिव का, तो आप लोगों को ये भी यहाँ पे समझना है। उसके बाद जो है जो एसेलुलर है, एसेलुलर के बारे में बात करते हैं। तो एसेलुलर में हमारा वायरस होता है, हमारा वायर वायरॉयड वायरॉयड होता है, वायरॉइड्स होते हैं और प्रियॉन्स होते हैं। तो ये एस एसेलुलर का पार्ट है। उसके बाद जो है जो वायरस है, वायरस पे बात कर लेते हैं। तो वायरस में प्लांट वायरस है, एनिमल वायरस है और बैक्टीरियोफेज है, ये तीन तरह के वायरस हैं। तो जो प्लांट वायरस है ये क्या कंटेन करते हैं, डीएनए एंड आरएनए कंटेन करते हैं डबल स्टैंडर्ड और सिंगल स्टैंडर्ड फॉर्म में। जो एनिमल वायरस है ये डबल ये डीएनए और आरएनए करते हैं डबल स्टैंडर्ड और सिंगल स्टैंडर्ड फॉर्म में कंटेन करते हैं। उसके बाद जो है बैक्टीरियोफाज के बारे में बात करेंगे। तो जो बैक्टीरियोफाज है ये दो कैटेगरी में यहाँ पे डिवाइडेड है, एक होते हैं टेम्परेट फाज और दूसरे होते हैं वायरुलेंट फाज। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बात करेंगे टेम्परेट फाज के बारे में। तो टेम्परेट जो फाज है ये लाइसोजेनिक और लाइटिक दोनों साइकिल के साथ में डील करता है, जो इसका लाइफ साइकिल होता है, और ये कंटेन करता है डीएनए डबल स्टैंडर्ड और सिंगल स्टैंडर्ड फॉर्म में। और इसका जो एग्जाम्पल है वो है लैम्डा फाज। ऐसे ही जो वायरुलेंट यहाँ पे फाज है वो है लाइटिक साइकिल के साथ में डील करता है वायरुलेंट फाज लाइटिक साइकिल के, और डीएनए एंड आरएनए जो है यहाँ पे डबल स्टैंडर्ड और सिंगल स्टैंडर्ड फॉर्म में प्रेजेंट रहता है। और इसका जो एग्जांपल है वो है टी फोर फाज। और gate biotechnology और gate life sciences exam में यहाँ से क्वेश्चंस बनने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, तो आप लोगों को बिल्कुल भी अंडर एस्टिमेट इसको नहीं करना है।
उसके बाद जो है वायरोइड के बारे में बात करते हैं। वायरोइड सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए जो है सर्कुलर फॉर्म में कंटेन करता है। और जो प्रियॉन्स होते हैं ये एक तरह के प्रोटीन पार्टिकल्स होते हैं, ये न्यूक्लिक एसिड को कंटेन नहीं करते, यहाँ पे न्यूक्लिक एसिड का कोई एग्जिस्टेंस नहीं होता। तो फ्रेंड्स ये आज का हमारा टॉपिक था overview of overview of organism sorry. और नेक्स्ट video में मैं आप लोगों के लिए कोई नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पे लेके आऊँगा जो आप लोगों के बहुत सारे कॉम्पिटेटिव एंट्रेंस एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होगा और क्रूशियल होगा। जैसे अभी हमारा gate biotechnology और gate life sciences exam कुछ समय के बाद आने वाला है, तो आप लोग उस एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इन सभी पॉइंट्स को या इन सभी टॉपिक्स को अंडर एस्टिमेट बिल्कुल भी मत करें। So thank you friends, thank you for watching and do subscribe the channel for upcoming videos and latest updates. Thank you friends.